हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, प्रधानमंत्री के बाद रक्षा मंत्री से मिले राज्यपाल, आखिर इसके मायने क्या हैं? पूर्व सैनिकों का ज्ञापन सौंपा, हुई बातचीत, क्या मिला जवाब? और देखिए, सैनिकों को भी क्या NPS मिल सकता है? ओपीएस हटाकर सरकार क्या NPS कर सकती है? ऐसी बहुत सारी खबरें जो हैं चल रही हैं और इसका जो है मेन कारण क्या है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं Punjab governor Shri Banwari Lal Purohit ji meet PM Narendra Modi. ये 4 दिसंबर 2023 की न्यूज़ है, क्योंकि आप सभी को पता होगा जो रेल रोको आंदोलन हुआ था उसके बाद यहाँ पर राज्यपाल से मिले थे पूर्व सैनिक और उन्होंने अपना ज्ञापन दिया था और उन्होंने बताया था कि मेरी 4 तारीख को प्रधानमंत्री से बातचीत होनी है, मैं उनसे जो सारे मुद्दे हैं वो डिस्कस करूंगा और फिर उसके बाद आपको आगे की जो भी बात होगी वो बताने वाला हूँ। 5 तारीख में देखिए जो गवर्नर हैं पंजाब के वो मिलते हैं रक्षा मंत्री जी से और आप देख सकते हैं यहाँ पर बातचीत भी चल रही है, यहाँ पर उनकी बातचीत हुई है। यहाँ पर चीज़ें इंपॉर्टेंट क्यों हैं? रक्षा मंत्री का बीच में आना, क्योंकि प्रधानमंत्री से बात हुई थी, क्योंकि जब भी कोई डिफेंस की बात होगी तो देखिए रक्षा मंत्री जी से जरूर बातचीत होगी, प्रधानमंत्री जी से मिले होंगे। अगर आप रक्षा मंत्री से ना मिले, क्योंकि ज्ञापन जो दिए गए थे वो प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री दोनों के नाम दिए गए थे, अगर दोनों से इस बारे में बातचीत ना की जाए तो ये बात जो है अधूरी रहेगी, क्योंकि रक्षा मंत्रालय अगर कोई देख रहा है तो वो रक्षा मंत्री जी देख रहे हैं और उनके पास वो चीज़ें पहुंचनी चाहिए। देखिए, सरकार के पास समय है सारी चीज़ों को सोचने का, समझने का, और पांचों राज्यों के चुनाव जो हैं वो भी सरकार के अनुकूल रहे हैं। तो 2024 के लिए ये सेमीफाइनल माना जा रहा था और उस सेमीफाइनल में बहुत अच्छे तरीके से जो है पूरी बीजेपी की टीम खेली है। तो यहाँ पर उनको देखिए सोचना चाहिए कि कुछ चीज़ें और हैं जो हम अपने सैनिकों को दे सकते हैं, क्योंकि सैनिकों ने मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ यहाँ पर उनको सहयोग किया है। अब हम आगे चलते हैं NPS और ओपीएस वाली बात जो कहाँ से आती है। आप देखिए यहाँ पर मनी कंट्रोल की एक न्यूज़ है, 3 राज्यों में कांग्रेस की हार और बीजेपी की जीत, तीनों राज्य बड़े, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। अगर हम बात करें राजस्थान में देखिए बहुत ज़्यादा सैनिक और पूर्व सैनिक हैं और जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनकी मांग थी ओल्ड पेंशन स्कीम ओपीएस। तो देखिए अगर इन तीनों राज्यों में कांग्रेस बुरी तरह से हार जाती है और बीजेपी बहुत अच्छे मार्जिन से जीत जाती है तो ये बात सोचने पर मजबूर होना पड़ता है, क्योंकि एक बहुत बड़ा मुद्दा था इन तीनों ही राज्यों में जो कांग्रेस ने उठाया था कि देखिए जैसे ही हमारी सरकार आएगी हम ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर देंगे, और वो अगर बात नहीं चली है तो देखिए यहाँ पर यह बात जो है सामने आ रही है। कांग्रेस ने मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के मतदाताओं को लुभाने के लिए अपने प्रमुख वादों में से एक जो है था उन ओल्ड पेंशन स्कीम था।
लेकिन सबसे पुरानी पार्टी सरकारी कर्मचारियों के लिए उच्च पेंशन की समस्या के बाद न केवल इन राज्यों में चुनाव हार गई, बल्कि उसकी जो एकमात्र जीत हुई है तेलंगाना में, वहां पर उन्होंने ओल्ड पेंशन स्कीम के बारे में जिक्र नहीं किया था, वहां पर उन्होंने उसका कोई भी आश्वासन नहीं दिया था। कांग्रेस नेता प्रवीण चक्रवर्ती के अनुसार जिन तीन राज्यों में ओपीएस का वादा किया गया था या पहले से लागू कर चुके थे, वहां हार यह साबित करती है कि देखिए जो वोट है योजना है, इसमें इन्होंने आकर्षित नहीं किया है ओल्ड पेंशन स्कीम की जो लागू थी। यहाँ पर सेकंड पॉइंट देख सकते हैं आप, यहाँ पर राजकोषीय जोखिम की बात की जाए, देखिए जब कांग्रेस यहाँ पर सरकार में थी तो उस टाइम पे जो था उन्होंने ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी कुछ राज्यों में, और कुछ राज्यों में उन्होंने बोला कि देखिए ओल्ड पेंशन स्कीम जो है वो हम लेके आएंगे जैसे ही जीतते हैं, लेकिन इसका सरकार पर वित्तीय बोझ पड़ता और इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो बीजेपी है उसने इस पर देखिए कोई ध्यान नहीं दिया और उन्होंने बोला कि देखिए हमने एक कमेटी गठित कर दी है वित्त सचिव के अंडर में, उस कमेटी ने जो अपनी रिपोर्ट थी वो लगभग जो है कंप्लीट कर ली है। आप सभी जानते हैं कि इससे देखिए जो वित्तीय बोझ है, फाइनेंशियल क्राइसिस गवर्नमेंट पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और इन चीज़ों को देखते ही उन्होंने बताया था देखिए ओल्ड पेंशन स्कीम के बजाय हमारा ध्यान है कि जो न्यू पेंशन स्कीम है उसको कैसे सुसज्जित तरीके से अच्छे तरीके से किया जाए, उस पर हमारी कमेटी ने जो है पूरा अच्छे से डिस्कस किया और चीज़ों को आगे बढ़ाया। तो हमारा मकसद है कि हम देखिए न्यू पेंशन स्कीम को ही इतनी अच्छी करें कि हमें ओल्ड पेंशन स्कीम की ज़रूरत ना पड़े। और देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए एक अनुमान लगाया जा रहा है कि जो ओल्ड पेंशन स्कीम है, सरकार चाह रही है कि ओल्ड पेंशन स्कीम और न्यू पेंशन स्कीम की कोई इस टाइप की चीज़ें बीच वाली लेके आई जाएं ताकि जो सरकारी कर्मचारी हैं वो अपने आखिरी वेतन का 40 से 45 परसेंट जो है पेंशन के रूप में लेते रहें। जैसा आप सभी को पता है कि देखिए जो न्यू पेंशन स्कीम है उसमें बहुत कम जो है सरकार पर वित्तीय बोझ पड़ता है, तो ऐसा करने से सरकार जो चाहती है कि हमारा वित्तीय बोझ कम हो स्पेशली पेंशन के ऊपर, वो यहाँ पर साफ-साफ दिखाई दे रहा है। अग्निवीर हो, अग्निवीरांगनाज हो, ये सारी चीज़ें लाई गई हैं क्योंकि सरकार चाहती है कि हमारा जो वित्तीय बोझ है वो कम हो पेंशन के ऊपर से और हम तकनीकी चीज़ों को जो है लागू कर सकें। तो इन चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर ये कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या ओपीएस डिफेंस में भी लाई जा सकती है। देखिए पहला सवाल तो ये है कि जो ऑलरेडी ओपीएस के अंतर्गत हैं उन पर इसका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। जो न्यू पेंशन स्कीम की बात है तो देखिए अग्निवीर लाके उन्होंने ऑलरेडी जो कॉन्सेप्ट है वो चेंज कर चुके हैं, उनको पेंशन नहीं देनी है। तो यहाँ पर देखिए डिफेंस में ओपीएस लाना, एक NPS लाना बहुत एक अलग कहानी है और वो लाना दूर दूर तक भी कहीं संभव नहीं दिख रहा है। लेकिन सरकार वास्तव में NPS में ही और कुछ सुधार करने के लिए काम कर रही है और जो कमेटी थी उन्होंने अपनी पूरी रिपोर्ट जो है सबमिट कर दी है। अब देखते हैं फाइनली सरकार क्या करती है। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि देखिए सरकार हर वो काम कर रही है ताकि उसका जो वित्तीय बोझ है वो कम हो सके और 2024 के चुनाव को देखते हुए भी वो इन चीज़ों पर और अच्छे से काम करेगी। ये थी आज की प्रमुख जानकारियाँ। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।